हेलो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी हम बनाएंगे एकदम सिंपल तरीके से। सिंपल के साथ साथ ये टेस्टी भी होता है और आप इसे स्टोर करके भी रख सकते हैं और घर के ही कुछ सामान से ये आसानी से बन जाता है। तो फिर देर किस बात की, चलिए बनाते हैं। आज इस रेसिपी को हम बनाएंगे गेहूं के आटे से। उसके लिए ले लेना है दो कप गेहूं का आटा। जो नॉर्मली हम लोग रोटी बनाते हैं ना हर दिन, वही आटा है। अब इस आटे में हमें कुछ मसाले ऐड करना है जिससे आटे का टेस्ट बहुत ही अच्छा आए। तो सबसे पहले डाल देंगे नमक, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्ची पाउडर। लाल मिर्ची की क्वांटिटी आप अपने अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। अब इसमें डाल देंगे आधा चम्मच अजवाइन। अजवाइन को हल्का सा क्रश करके डालेंगे कि अजवाइन की पूरी खुशबू आटे में आ जाए। और आधा चम्मच डालेंगे काली मिर्च का पाउडर, जिसको हमने हल्का सा दरदरा ही कूट लिया है कूटने वाला से। अब इसमें फ्लेवर और अच्छा टेस्ट के लिए डाल देंगे आधा चम्मच कसूरी मेथी। यदि आपके पास कसूरी मेथी नहीं है तो आप इसकी जगह हरा धनिया पत्ती को भी काट के डाल सकते हैं। अब इन सभी चीज़ों को पहले सूखा ही मिक्स कर लेंगे आटा में। अभी आटा में सभी चीज़ अच्छी तरह से मिक्स हो गया है। अब इसमें डालेंगे मोयन तीन चम्मच। मोयन में आप तेल की जगह घी भी डाल सकते हैं, जो है आपके पास वो डाल दें। अब इस तरह से आटे को मसलना है और अच्छी तरह से मिक्स करना है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा ज़्यादा मोयन पड़ता है खस्ता बनने के लिए, तो हाथ से हल्का हल्का मसलेंगे तभी आटे में मिक्स होगा। दो से तीन मिनट का टाइम लगता है इस तरह से मिक्स करने में। अब ये आटा में मोयन अच्छी तरह से मिक्स हो गया। जैसे ही आप मुट्ठी बनाएंगे ना तो वैसे ही गोल मुट्ठी बन जाएगा और मुट्ठी टूट जाएगा, तो आप समझिएगा एकदम परफेक्ट इसमें मोयन पड़ा हुआ है। अब इसमें थोड़ा-थोड़ा पानी डाल के अच्छी तरह से सॉफ्ट डो रेडी कर लेंगे। जैसे नॉर्मल हम लोग पराठा का डो लगाते हैं बस वैसे ही लगाना है। स्टार्टिंग में आप थोड़ा सा पानी डालें, फिर ज़रूरत पड़े तब डालें पानी। आप इस तरह से पानी डालेंगे ना आटा में तो कभी आपका आटा गीला नहीं होगा। अभी देखिए थोड़ा सा फिर से पानी डालेंगे और सॉफ्ट आटा लगा लेंगे। अब एकदम सॉफ्ट आटा लग के रेडी हो गया। आप देख सकते हैं जैसे हल्का हल्का मसलेंगे ना तो एकदम मुलायम लगेगा। आप इस आटा का पराठा सेक के खाएंगे तो गजब का टेस्ट आता है पराठे में, एकदम सॉफ्ट पराठा बनता है। तो बस अब इसे रेस्ट के लिए दस मिनट के लिए छोड़ देते हैं। अब ये आटा पूरी अच्छी तरह से सेट हो गया। सेट होने के बाद थोड़ा सा चिकना दिख रहा है, तो अब क्या करेंगे, छोटे-छोटे साइज़ का हमें लोई बनाना है, इतने बड़े साइज़ का। और इस तरह से हाथ से पहले गोल करेंगे और गोल करके मुट्ठी बना लेंगे। तो बस मुट्ठी के शेप में सारे को बना के रेडी कर लेना है। एकदम इजी है, इसीलिए मुट्ठी के शेप में बना रहे हैं। आप चाहें तो गोल गोल भी बना सकते हैं, जैसा पसंद हो उस हिसाब से बना लें। अब देखिए ये भी बन के रेडी हो गया। बाकी का भी हम सेम इसी तरह से बना के रेडी कर लेंगे।
अब एक सेप का सारा हमने आटे से बना के रेडी कर लिया है। आप देख सकते हैं देखने में कितना ज़्यादा सुंदर दिख रहा है। तो चलते हैं फिर अब इसे उबालेंगे। उबालने के लिए एक कढ़ाई में एक गिलास पानी डालेंगे। पानी को अच्छी तरह से गर्म होने के लिए छोड़ देंगे। आप कढ़ाई की जगह कोई भी बड़ा बर्तन ले सकते हैं। अब इसमें डाल देते हैं नमक। नमक पानी में डाल देंगे ना तो पूरा आटा में अच्छी तरह से नमक अंदर तक चला जाएगा। ऐसे तो आटा में नमक दिया हुआ है। बस ये पानी अच्छी तरह से गर्म भी हो गया और नमक भी घुल गया। अब हमने जो आटे का बना के रेडी कर रखा है उस सारे पीसेस को इस तरह से डाल देंगे। एक एक करके सारे को एक ही साथ डाल देना है, दो पार्ट में नहीं करना है। अब हमने सारे को डाल दिया, अब गैस का फ्लेम हाई कर देंगे। हाई फ्लेम में उबलने के लिए छोड़ देंगे कि इसमें उबाल आए। अब देखिए इसमें उबाल आना शुरू हो गया। अभी ये सारा आटा का नीचे बैठा हुआ है जो हमने बनाया है। जब ये पक जाएगा तो ऊपर फ्लोट करने लगेगा। अब एक बार मिक्स कर देते हैं। मिक्स करके फिर उबलने के लिए छोड़ देते हैं। उबलने में इसको सात से आठ मिनट का टाइम लगता है। अब देखिए सारा ऊपर फ्लोट करने लगा है, पूरी अच्छी तरह से पक चुका है। अब इसे पकने में पंद्रह मिनट का टाइम लगा है। बस अब इसे हम निकाल लेते हैं क्योंकि ये सारा ऊपर आ गया है। गैस का फ्लेम ऑफ करके सारे को एक स्ट्रेनर में निकाल देते हैं। इसमें जो भी पानी है वो अच्छी तरह से निकल जाए। अब हमने सारे को एक छन्नी में निकाल दिया है। अब ठंडा होने के लिए थोड़ी देर के लिए छोड़ देंगे। अब ये पूरी अच्छी तरह से ठंडा हो गया है। ठंडा होने के बाद थोड़ा सा देख सकते हैं हल्का सा सख्त हो गया है। अब इसे डीप फ्राई कर लेंगे। डीप फ्राई करने के लिए एक कढ़ाई में तेल डालेंगे। तेल जब गर्म हो जाएगा तो सारे पीसेस को इस तरह से डाल देंगे। एक ही बार में सारे पीसेस को डाल के गैस का फ्लेम लो कर देंगे और लो फ्लेम में ही इसे तलेंगे। बस एक बार पलट लेते हैं। इसलिए लो फ्लेम में तलेंगे ना कि ये मोटा मोटा है तो अंदर तक पूरी अच्छी तरह से एकदम क्रिस्पी हो जाएगा। इसको पलट पलट के और तलने में थोड़ा टाइम लगता है, थोड़ा पेशेंस से करना पड़ता है। तो बस अब इसी तरह से पूरी अच्छी तरह से गोल्डन होने तक फ्राई कर लेंगे। अभी पूरी अच्छी तरह से गोल्डन कलर का हो गया, अब इसे हम निकाल लेते हैं। अब देखिए हमने सारे पीसेस को फ्राई करके रख लिया है, बहुत ही अच्छा बना है और आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। ज़्यादा दिन नहीं, दो तीन दिन के लिए। दो तीन दिन में एकदम ख़राब नहीं होता है, बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, अगर आज की ये रेसिपी अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।